नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना न्यूज एक्स्प्रेस मैं हूँ आपके साथ काजल आईए रुप करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओड़ सोनी पत के सिंगु बॉर्डर पर तीन क्रशी कानूनों को लेकर किसानों का धरना 11 महीने से चल रहा है अक्सर किसानों का धरना किसी ना किसी विवाद को लेकर सुर्खियों में रहता है वहीं इसी कड़ी में देर रात एक शक्स की बड़ी ही बेरहमी से पीट-पीट कर हत्या कर दी गई इतना ही नहीं शक्स के हाथ और पैर भी काट दिये गई इस वारदात से सम्मनित कुछ वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे है ये वीडियो इतने दर्दनाक हैं कि इन्हें दिखाया भी नहीं जा सकता इसमें वैसक सुजिंदा है और उसके पास निहंग खड़े हुए है उससे बार-बार पूच रहे हैं कि वै कहां से आया है नाम क्या और किसने भीजा है आखिर उसे कुछ निहंग वहीं एक पुलिस मैरिकेट से बान देते हैं और वै तड़ब तड़ब कर अपना दम तोड़ देता है पुलिस को जैसे ही इस व्यक्ति की हत्या की खबर मिली तो पुलिस मौके पर पहुची शफ को कबजे में लेकर पुसमार्टम के लिए सोनीपत के स्पताल भीजी अगया पुलिस में अग्यात लोगों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर ज्याद शुरू कर दी है यह मामला काफी इंसानियत को शर्मसार करने वाला है सोनीपत से हमारी समवात दाता विकास ओल्यान की रिपोर्ट इसके अस्डियो ब्यूटी थी वो अपने मुलाजमों के साथ मोक्टे पे लिया उसके वहाँ जाके देखा कि एक आद्मी का रखता है वहाँ पर जो लोग थे उनसे पूस्ताच करने की कोशिश की लेकि उस चीज़ कोई कुलासा नहीं हो पाया कि कि किस ने ऐसा किया है और अभी तक भी उस आदमी की जो है शनाकत नहीं हो पाई है हम उसकी कोशिश कर रहे हैं और F.I.R. प्रोज कर ली है हमने अन्नोन आदमी के खिलाफ और उसकी हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं जो भी इन्वेस्टिगेशन में आएगा आपको बताएगा वीडियो सब्लेट को आएगा आएगा आपके ये दावा किया जा रहा है जो भी इन्वेस्टिगेशन में जो बात सामने आएगी वो तत्या आपको बताएगा ठीक है ठीक है ठीक है चले आज़ाएगा हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताज़ा खबरों के लिए बैल आइकोन को दबाना न भूले